Awadh ojha sir कहते हैं कि ज़्यादातर हम जो चीज़ के बारे में सोचते हैं, हम वही बनते हैं। यदि आप लाइफ टाइम सोचते रहोगे कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे अंदर कोई क्वालिटी नहीं है तो आप देखना कि आपको लाइफ में वैसे मिलने ही वाला है। आप कभी भी अपने लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाओगे। जो भी फ़ील्ड में आप जाना चाहते हो, वो फ़ील्ड में आप नहीं जा पाओगे। महाभारत के युद्ध में जो कर्ण के सारथी थे, वो हमेशा उनको कहते रहते थे, तुम अर्जुन से कभी नहीं जीत पाओगे। और इससे क्या हुआ कि धीरे धीरे उनके अंदर डीमोटिवेशन रहा। और जबकि आप अर्जुन को देखोगे तो उनके सारथी कौन थे? उनके सारथी थे कृष्ण जी। और कृष्ण जी हमेशा उनको मोटिवेट करते रहते थे, तुम कर सकते हो, कर सकते हो। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको अपना सारथी किसको बनाना है। यदि आप संदेह को अपना सारथी बनाते हो तो आप लाइफ में कुछ नहीं पा सकते हो। तो कृष्ण जी जैसे मोटिवेट करते थे अर्जुन को, वैसे आपको अपने माइंड को हमेशा मोटिवेट करना पड़ेगा। वो उसको हमेशा अच्छी चीज बतानी पड़ेगी कि आप कर सकते हो, आपके अंदर कैपेबिलिटी है। आपने चाहे कितनी भी बड़ी मुसीबत हो, कितनी भी प्रॉब्लम्स आए, आपने कितना भी फेलियर अभी तक फेस किया है, बट स्टिल आप इन सबको ओवरकम करके अपनी लाइफ में सक्सेस पा सकते हो। यदि आपको अपना फ्यूचर चेंज करना है तो आप ही को करना पड़ेगा। ऐसा नहीं होगा कि कोई अचानक चमत्कार हो जाए और सब चीज अपने आप सही हो जाए। सक्सेस पाने के लिए आपको कुछ उसका प्राइस पे करना पड़ता है। हर मुसीबत से लड़ते हुए, सीखते हुए आगे बढ़ते रहिए।